Hello friends, welcome and welcome back to Ranikitchen zone. दोस्तों, आज मैं फिर से आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही अमेजिंग kitchen के tips and hacks जो आपके डे टू डे लाइफ को बहुत ही ज़्यादा इजी बना देगा। तो चलिए विदाउट एनी डिले देख लेते हैं आज की सबसे पहले टिप। तो देखिए, यहाँ पे हमने एक हनी का डब्बा ले लिया है और यहाँ पे आपको ना चींटियाँ इसके ऊपर चलती हुई नज़र भी आ रही होगी, आप ध्यान से देखिए। देखिए, अभी गर्मी आ गई है ना, तो इनसे बचने का रास्ता हमें बिल्कुल ढूंढना पड़ेगा, क्योंकि ज़रा सी भी कोई चीज़ खुली रह जाती है ना तो उसमें चींटियाँ पड़ जाती हैं, चाहे वो चावल हो, रोटी हो, कुछ भी हो। एक बार अगर आपके घर में चींटियाँ आ गई ना तो फिर वो जाने का नाम नहीं लेती हैं। तो चलिए इनसे बचने का एक छोटा सा उपाय बताऊंगी आपको कि इस तरीके से टिश्यू पेपर में ना विनेगर ले लीजिए। इसके बाद ये जो जार है इसके ऊपर का जितना भी खुला हुआ पार्ट है, जैसे कि नेक हो गया या फिर इसके नीचे वाला पार्ट हो गया, सब जगह आप अच्छे से विनेगर को लगा दीजिए। विनेगर ऐसी चीज़ है ना जिसकी खुशबू बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है और चींटियों को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। तो ऐसे आप लगा करके रखेंगे ना तो बिल्कुल भी इस डब्बे के आसपास चींटियाँ नहीं भटकेंगी। मैं होप करती हूँ कि छोटी सी टिप है आपको पसंद आई होगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप के तरफ। तो देखिए, यहाँ पे हमने कद्दूकस ले लिया है। चूँकि कद्दूकस का काम हमें हमेशा ही पड़ जाता है तो इसका इस्तेमाल करते करते इसकी जो शार्पनेस होती है ना वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो चलिए बिना किसी एक पैसा खर्च किए हुए इसकी शार्पनेस को वापस ले आते हैं, जिसके लिए हमें चाहिए तरीके का फॉइल पेपर। और फॉइल पेपर को फाड़ करके इसको ना बॉल बना लीजिए। बॉल बनाने के बाद इसको ना ऊपर के साइड में इस तरीके से रब करिए। आप ऑपोजिट डायरेक्शन में मत इसको रब करिएगा, क्योंकि इसकी जो धार है ना हमें ऊपर की तरफ ही चाहिए। तो देखिए नीचे से ऊपर की तरफ इसको रब करना है। थोड़ी ही देर आप इसे रगड़ेंगे ना तो आप देखेंगे कि ये इसकी जो धार है ना वो बहुत ही ज़्यादा तेज़ हो गई है। आप इस पे हाथ लगाएंगे ना आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आएगा और बिल्कुल अच्छे से ये चमक भी जाएगा। जो भी इसके ऊपर गंदगी भी होगी ना वो भी बिल्कुल साफ़ हो जाएगी। तो ये टिप भी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो देखिए यहाँ पे हमने मिक्सी का जार लिया हुआ है, चूँकि ये एक ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसकी ज़रूरत हर किसी के kitchen में होती है। और कई बार हम क्या करते हैं कि इसको यूज़ तो कर लेते हैं लेकिन इसकी डीप क्लीनिंग हम बिल्कुल भूल जाते हैं, जिसके वजह से ना ये जो पार्ट होता है नीचे का उसमें गंदगी इकट्ठा होते होते ये एकदम से जाम हो जाती है, जिसकी वजह से ये ख़राब भी होती है। तो आज मैं इसकी ही डीप क्लीनिंग के बारे में आपसे शेयर करूँगी कि इसको इसकी डीप क्लीनिंग कैसे कर सकते हैं, और वो भी एक भी पैसा खर्च किए बगैर बिल्कुल घर पे आसानी से। तो देखिए सबसे पहले क्या करना है कि इसको ना एक प्लेट में रख लीजिएगा, ताकि जो भी इसके अंदर गंदगी है ना वो प्लेट के अंदर ही गिरे। अब इसमें क्या करना है कि हमें डाल देना है बेकिंग सोडा एक चम्मच के आसपास और एक टेबल स्पून डाल देना है इसमें वाइट विनेगर। जैसे ही हमने वाइट विनेगर डाला आपने देखा कितनी अच्छे से इसमें बुलबुले उठे और जिसकी वजह से जितनी भी इसकी गंदगी होगी ना वो धीरे धीरे करके और बिल्कुल फूल जाएगी। फूलने के बाद आप क्या करिएगा कि इस तरीके से ना देखिए हमने ब्रश को ना हल्का सा गर्म करके और थोड़ा सा इसको आ, मतलब मोड़ लिया है, मतलब फोल्ड कर लिया है।
तो इस तरीके का शेप बन जाता है जो कि सफाई के लिए ना बहुत ही अच्छा मतलब ये एक टूल बन जाता है। अब हमें क्या करना है कि ब्रश की हेल्प से ना इसको धीरे धीरे करके अच्छे से रगड़ना है। आप जैसे ही रगड़ेंगे ना तो देखेंगे कि आपकी जितनी भी मिक्सी के अंदर गंदगी होगी ना वो बिल्कुल मेल्ट हो जाएगी और प्लेट में इस तरीके से निकल जाएगी। अच्छा ये जो मिक्सी है ना हमारी तो फिर भी साफ़ है, कई लोगों की मिक्सी बहुत ही ज़्यादा गंदी होती है तो वो लोग इस टिप का ज़रूर इस्तेमाल करिएगा और हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी ये टिप। और देखिए यहाँ पे हमने इसको थोड़ा सा पानी इसमें डाल दिया है और इसको अच्छे से खंगाल लेंगे। जैसे ही आप इसको खंगालेंगे ना, आप देखेंगे कि विजिबल रिजल्ट्स होंगे आपके सामने। जितनी भी इसके अंदर गंदगी होगी वो बिल्कुल साफ़ हो जाएगी और जो ये गरारी होती है ना, ये बहुत ही अच्छे से वर्क करने लगती है। तो अगर आप भी अपने मिक्सी की सफाई करना भूल गए हैं तो इस टिप को देखिए और अपने मिक्सी की सफाई ज़रूर से करिएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप के तरफ। तो देखिए गर्मियाँ शुरू हो गई हैं और इस तरीके के जो टी शर्ट्स होते हैं, लोअर होते हैं, यही पहने जाते हैं क्योंकि गर्मी बहुत ही ज़्यादा लगती है। और होता क्या है कि हम ढेर सारी टी शर्ट्स एक साथ ख़रीदते हैं और उसको यूज़ करते हैं। यूज़ करने के बाद वॉश भी करना होता है, उसे फोल्ड भी करना होता है, उसे हैंगर में लगाना भी होता है, बहुत सारे काम होते हैं। तो देखिए इसको ना हैंगर में लगाने का बहुत ही सिंपल सा तरीका आपको बता रही हूँ कि जो नेक का साइड होता है ना, उधर से अपने ना जो आपके हैंड्स हैं उसमें पहना लीजिए। अगर आपको वीडियो समझ में नहीं आई है ना तो थोड़ा सा इसको स्लो डाउन करके देख लीजिएगा। देखिए हमने एक हैंगर में लगा दिया, अब देखिए दूसरे हैंगर में भी लगा के दिखा रही हूँ। बस इस तरीके से आपको नीचे की तरफ इसको सरकाना है और ये ऑटोमेटिक अपने आप ये हैंगर में जो टी शर्ट्स है ना वो लग जाएंगी। देखिए बिल्कुल आपको एक्स्ट्रा एफर्ट की कोई ज़रूरत नहीं है। आप एक साथ पचास भी अगर आपके पास टी शर्ट्स होंगे ना, आप मिनट में इसको लगा करके बिल्कुल रेडी कर लेंगे। और बस आप अपने जो भी वार्डरोब है उसमें लगा दीजिए, जब आपको ज़रूरत पड़े इसको निकालिए और पहनिए। तो है ना ये बहुत कमाल की टिप। अगर आपको कमाल की लगी है ना तो प्लीज़ इसको शेयर भी करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए यहाँ पे ना इस तरीके की सैंडल की बात करूँगी मैं कि जो कोल्हापुरी स्टाइल की जो सैंडलें होती हैं ना वो देखने में तो बहुत खूबसूरत होती हैं और पहनने में भी अच्छी होती हैं, लेकिन गलती से भी अगर ये टाइट आ गई ना तो फिर तो आपको पहनना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि ये जो आगे का साइड होता है ना ये थोड़ा सा शार्प होता है। तो इसमें क्या होता है ना कि अगर आप इसको थोड़ा सा टाइट रहेगा और इसको पहनेंगे ना तो ये बहुत ही ज़्यादा बाइट करती है, यानी कि काटने लगती है। तो देखिए इससे बचने के लिए आप क्या करिए कि जो डबल साइडेड टेप आते हैं ना या फिर जो मास्क टेप आते हैं, आप उनको ना इसके अंदर इस तरीके से कट करके लगा लीजिए। इससे क्या होगा कि जो इसका जो साइड काट रहा है ना वहाँ पे थोड़ा सा स्मूथनेस आ जाएगी, जिसकी वजह से ये बिल्कुल भी आपको काटेगा नहीं। क्योंकि ये सा, मेरे साथ भी है दिक्कत, तो मैं इसलिए आपके साथ शेयर कर रही हूँ और ये वर्क करता है।
चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए यहाँ पे हमने नीम की कुछ पत्तियाँ ले ली हैं। अच्छा, आप सोचेंगे कि नीम का क्या करूँगी मैं, लेकिन ये इन गर्मी के सीज़न में ना ये नीम की पत्तियाँ बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होती हैं और बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी होती हैं। तो देखिए इसको क्या करना है कि सबसे पहले तो इसकी जो पत्तियाँ हैं ना उसको डंठल से निकाल लेनी है। और देखिए गर्मी में क्या होता है कि बहुत तरीके के फोड़े फुंसियाँ और गर्मी में दाने निकलते हैं। जैसे हमारे साथ भी ऐसी प्रॉब्लम है, तभी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, चूँकि हमें नहीं पता कि किस चीज़ से हुई, क्या पता ये कलर से हो गई, जो गुलाल होता है उससे। कलर तो हमने लगाया नहीं, बट गुलाल ज़रूर लगाया था होली में, तो हमें लग रहा है कि इसी से हम लोगों को ना थोड़े बहुत दाने आ गए हैं। तो हमने सोचा कि चलो अगर किसी के साथ ऐसी प्रॉब्लम है तो उनको तो ज़रूर इस टिप से लाभ होगा। तो देखिए सबसे पहले क्या करना है कि इसकी पत्तियों को निकाल लेना है और इसको वॉश ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि जितनी भी एटमॉस्फेयर में गंदगी होती है वो सारी इन पत्तियों के ऊपर चिपकती है, जिसकी वजह से देखिए कितनी ज़्यादा पत्तियां गंदी हो जाती हैं। अब इसको देखिए अच्छे से वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद ना आप इसको रिफ़िल कर लीजिएगा बिल्कुल अच्छे पानी में, बिल्कुल साफ़ पानी में। अब इसको उबालिएगा जब तक कि ये थोड़ा सा, मतलब जितना आपने पानी लिया है ना, एक इंच उससे जल करके कम हो जाना चाहिए। इसके बाद आप इसको निकाल करके और छान लीजिए और छानने के बाद इसको ना जब आप नहाएं तो उस पानी में आप इसका इस्तेमाल करें। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप के तरफ। तो देखिए इस तरीके की जो लोहे की नाइफ़ होती है ना, ये वर्क बहुत ही अच्छे से करती है और ये वाली जो नाइफ़ है ना ये मेरी फेवरेट है क्योंकि ये बहुत ही शार्प है। तो देखिए कभी-कभी क्या होता है कि जब इसका यूज़ करते करते इसकी जो धार होती है ना वो थोड़ी सी मतलब मर जाती है। तो इसको तेज़ करने के लिए आपको किसी भी मार्केट में जाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको घर में तेज़ कर सकते हैं। जैसे आपकी ग्रेनाइट के जो पत्थर होते हैं ना आपके kitchen में, आप उस पर इस तरीके से रगड़ दीजिए। आप देखेंगे कि मिनट में आपकी जो चाकू है ना वो फिर से नई हो जाएगी। तो मैं होप करती हूँ कि ये छोटी सी टिप है लेकिन बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है वीडियो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी हिट कर लीजिएगा जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी, जिससे आप हमारी वीडियो को मिस नहीं करेंगे। तो मिलती हूँ मैं कल की वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.